Yadav E-Learning With Durgesh platform पे आप लोग का स्वागत करती हूँ। एक्चुअली आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, टीचिंग मेथडोलॉजी। तो इसके पहले हम ज़रा बात करते हैं किसके बारे में, टीचिंग फैक्टर के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं, टीचिंग फैक्टर के बारे में बात करते हैं। क्या-क्या इसके फैक्टर थे, मैंने बताया था पिछली क्लास में तीन फैक्टर इसके मेन हैं। मैंने क्या-क्या इसके फैक्टर बताए थे, तीन मेन फैक्टर बताए थे इसके। क्या-क्या फैक्टर मैंने इसको बताए थे, एक तो आपका इसका जो है इंटेलेक्चुअल फैक्टर था, साइकोलॉजिकल फैक्टर था, और क्या बताया था मैंने, इंटेलेक्चुअल फैक्टर की जब बात आ जाएगी तो तुरंत समझ जाइएगा कि बौद्धिक कारक की बात कर रहे हैं। बुद्धि का, बुद्धि एक अमूर्त तत्व है, इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है शिक्षण पर। बुद्धि जो है एक अमूर्त कारक है, इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है शिक्षण पर। एक तरफ से समझ लीजिए कि बुद्धि जो होती है वो स्थिर होती है, अक्रम में होती है, है ना। और उसके बाद हम बात करते हैं किसकी, साइकोलॉजिकल फैक्टर की। साइकोलॉजिकल फैक्टर में मैंने क्या बताया था, अभिक्षमता के बारे में बताया था। अभिक्षमता क्या होती है जान लीजिए, किसी काम के प्रति जो हमारा एक तरफ से जुनून हो, एक तरफ से इंटरेस्ट होता है। जैसे किसी किसी, अ, जो है बालक में बहुत ज़्यादा लगन होती है साइंस को पढ़ने में या मेडिकल फील्ड में या फिर साइंटिस्ट बनने का किसी किसी में बहुत ज़्यादा होता है, तो वह किसके कारण होता है, अभिक्षमता के कारण होता है। अभिक्षमता को ही एप्टीट्यूड कहते हैं। अभिक्षमता को ही क्या कहते हैं, अभिक्षमता को ही एप्टीट्यूड कहते हैं। बात समझ में आई? अभिक्षमता को ही हम लोग क्या कहते हैं, एप्टीट्यूड कहते हैं, है ना। अभिक्षमता को हम लोग क्या कहते हैं, एप्टीट्यूड कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं, एप्टीट्यूड कहते हैं। अब हम बात किसकी, अब हम क्या बताते हैं, अभिवृत्ति बताते हैं। अगर हमारा इंटरेस्ट टीचिंग में है और हम पढ़ाते हैं, है ना, लोभ फलस्वरूप हम किसी अलग अलग व्यापार में कदम रखते हैं, उसमें इंटरेस्ट लेने की कोशिश करते हैं, फाइनली उसमें हमको इकोनॉमिकली फ़ायदा होता है, तो वह कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, अभिवृत्ति हो जाती है। उसको हम लोग क्या कहेंगे, अभिवृत्ति कहेंगे। क्या बोलेंगे उसको, अभिवृत्ति कहेंगे। अभिवृत्ति यानी एटीट्यूड, अभिवृत्ति यानी एटीट्यूड। तो ये सब फैक्टर हैं जो शिक्षक, शिक्षण को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। हमने कहा कि अगर आपके फैक्टर यानी कारक प्रभावी होंगे, जितने प्रभावी कारक होंगे उतना ही प्रभावी शिक्षण होगा। बात समझ में आ रही है? जितना प्रभावी कारक होगा उतना ही प्रभावी शिक्षण होगा। अगले पॉइंट की हम बात करते हैं। क्या बात करते हैं कि एक तरफ से आप समझ लीजिए कि इंटरेस्ट भी होना बहुत ज़रूरी है। अगर शिक्षण में इंटरेस्ट शिक्षक और शिक्षार्थी को हो रहा है बढ़िया, तो ही शिक्षण जो होता है अपने आप में पूर्ण है। इतनी बात समझ में आ रही है। उसके बाद हम बात करते हैं इंस्टिंक्ट की बात करते हैं, मूल प्रवृत्तियों की बात करते हैं। मैंने बताया था कि मैकडूगल साहब ने चौदह मैकडूगल साहब ने चौदह मूल प्रवृत्तियां दी हैं जिनका बड़ा योगदान है और संवेग से बड़ा संबंध है, है ना। तो हमने क्या बोला था कि संवेग दो तरह का होगा। संवेग को मैंने क्या बताया था, इमोशन, है ना। संवेग को मैंने क्या बोला, दो तरह का बोला, एक पॉजिटिव संवेग, दूसरा निगेटिव। पॉजिटिव संवेग यानी हर्ष उल्लास, हर्ष उल्लास और प्रेम, यह आपका क्या हो गया, पॉजिटिव संवेग हो गया, सॉरी यार, है ना, हर्ष उल्लास और प्रेम की हम बात करते हैं। अब देखिए यहाँ पे निगेटिव की बात करती हूँ, क्रोध हो गया, निगेटिव संवेग में क्या हो गया, क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, यह सब क्या हो गया, कहीं ना कहीं निगेटिव संवेग हो गया। बड़ा प्रभाव पड़ता है। अगर हम टीचिंग के दौरान, है ना, क्या करते हैं, शिक्षण या शिक्षार्थी दोनों में संवेग अगर पॉजिटिव है तो कहीं ना कहीं शिक्षण पर वो पॉजिटिव रिजल्ट आ जाएगा, और अगर संवेग निगेटिव है तो शिक्षण पर रिजल्ट निगेटिव जाएगा। पॉजिटिव का सेंस ये हो गया, कभी-कभी हम लोग भेदभाव करते हैं, हम लोग का सेंस की जो शिक्षक होता है विद्यार्थी को लेके भेदभाव करता है, कहीं ना कहीं जेंडर को लेके करता है, तो इसका रिजल्ट कहीं ना कहीं भेदभाव के अनुसार होता है। तो अब देखिए, अब हम किसकी बात करते हैं, अब हम जो है किसकी बात करते हैं, कहीं ना कहीं शिक्षण सिद्धांत की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, शिक्षण सिद्धांत की बात करते हैं, है ना। किसकी हम क्या हम बताते हैं, शिक्षण सिद्धांत, है ना। देखिए शिक्षण सिद्धांत में सबसे पहला सिद्धांत क्या वैल्यू दिया गया है कि जीवन के संबंध, माने शिक्षार्थी जो भी शिक्षा ग्रहण कर रहा है और शिक्षक उसको जो भी शिक्षा दे रहा है वह हमेशा उसके लाइफ से अटैच हो। लाइफ से अटैच का सेंस कि जो भी ज्ञान हम बालक को दे रहे हैं, बालक को वह उसके आसपास के वातावरण, परिवार, मित्र सबसे मिलता घुलता रहे, है ना, सबसे क्या रहे, मिलता घुलता रहे। बात समझ में आ रही है? तो यह कहीं ना कहीं देखिए इसको रफ, यह कहीं ना कहीं क्या होता है, पहला जो होता है शिक्षण हो जाएगा। मतलब एक प्रकार से आप कहेंगे पहला सिद्धांत, इसको आप समझेंगे। मैंने क्या बोला कि जीवन से संबंधित शिक्षण, है ना, शिक्षण के सिद्धांत। टॉपिक क्या है, शिक्षण के सिद्धांत। फर्स्ट, जीवन से संबंधित, जीवन से संबंधित शिक्षण, है ना, जीवन से संबंधित शिक्षण, जीवन से संबंधित शिक्षण की बात करते हैं हम, है ना, जीवन से संबंधित शिक्षण। इस सिद्धांत का कहना क्या है कि बच्चे को जो भी कुछ ज्ञान दो ना, वह उसके आसपास के माहौल से, मित्र से, परिवार से, उसके लाइफ में, उसके जीवन में जो घटनाएँ घटती हैं प्राकृतिक रूप से या फिर मूर्त अवस्था में या फिर अमूर्त अवस्था में, उनसे मिलता घुलता रहे, है ना, उनसे क्या रहे, मिलता घुलता रहे। और अगला पॉइंट क्या है इसमें सिद्धांत में, सेकंड वाला, रुचि का सिद्धांत। क्या है? रुचि का सिद्धांत, है ना, क्या है? रुचि का सिद्धांत। अब देखिए, शिक्षण पूर्ण कब होगा? जब शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों को इंटरेस्ट होगा। शिक्षण पूर्ण कब होगा? जब शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों की रुचि होगी, पढ़ने में भी पढ़ाने में भी, है ना, तभी क्या होगा, शिक्षण पूर्ण होगा। इतनी बात समझ में आई। थर्ड पॉइंट क्या हमने कहा? प्रेरणा का सिद्धांत। क्या कहा? प्रेरणा का सिद्धांत। क्या कहा हमने? प्रेरणा का सिद्धांत। अब देखिए इसमें क्या कहा गया है कि विद्यार्थी को हमेशा मोटिवेट करते रहना चाहिए। विद्यार्थी को हमेशा क्या होना चाहिए? प्रेरणा देते रहना चाहिए। बात समझ में आ रही है? अक्सर आप सुने होंगे छोटे जो है, जो भी विद्यार्थी हैं उनको हमेशा महापुरुषों की कथाएँ सुनाई जाती हैं, वीरों की गाथाएँ उनको सुनाई जाती हैं, नाटक के थ्रू उनको कहीं ना कहीं वर्णन किया जाता है, कहीं ना कहीं उनको कभी-कभी जो है कोई प्रोग्राम किया जाता है विद्यालय में तो कभी गांधी जी का उनको एक्टिंग करने को कहा जाता है, तो कभी नेहरू जी की एक्टिंग करने को कहा जाता है। कारण कि वह प्रत्यक्ष अपने सामने गांधी जी की एक्टिंग को देखें, गांधी जी की रोल को देखें, उनकी छवि को देखें, तो उनसे सीखें, है ना, कि गांधी क्या थे। बात समझ में आ रही है? उनसे उनको प्रेरणा मिलेगी। तो यह एक तरह से शिक्षण का बहुत ही मूल सिद्धांत है। शिक्षण का बहुत ही मूल सिद्धांत है कौन सा? प्रेरणा का सिद्धांत। अगली, अगला हम बात किसका करते हैं? नंबर फोर। अगला क्या बताते हैं? क्रियाशीलता का सिद्धांत। किसकी बात हम कर रहे हैं, क्या बता रहे हैं हम? क्रियाशीलता का सिद्धांत। क्रियाशीलता, क्रियाशीलता का सिद्धांत। एक्चुअली जो क्रियाशीलता का सिद्धांत है, है ना, किसका सिद्धांत? क्रियाशीलता का सिद्धांत। जो विद्यार्थी होते हैं ना, वो अक्सर कुछ न कुछ पूरे दिन करते रहते हैं और वह किसी कार्य को करके करने में रिस्पॉन्स समझते हैं। बात समझ में आ रही है? अगर जो है प्राइमरी लेवल की हम बात करें, जो बच्चे होते हैं उनको कोई भी चीज़ तब समझ में आती है, एक मतलब कोई भी टॉपिक हो उनको कब समझ में आता है, जब वो उनके सामने बिल्कुल प्रत्यक्ष होता है, है ना। और स्पेशली वह करके सीखने में यकीन रखते हैं। अगर हम किसी विद्यार्थी को बता दें कि पेड़ है, पेड़ की ये पत्तियां हैं, ये उसकी स्टेम है, ये सारा उसका रूट है, रूट नीचे होता है और जो इसकी टहनियाँ ऊपर जाती हैं, ये सारी चीज़ें अगर हम ऐसे अमूर्त अवस्था में किसी बालक को बताएंगे तो उसको समझ में नहीं आएगा। बट अगर वही चीज़ मैं बालक को मूर्त अवस्था में बताऊंगी तो कहीं ना कहीं जो भी बालक रहेगा ना उसको समझ में बहुत आसानी से आ जाएगा। तो एक तरफ से कहीं ना कहीं वो उसने क्या किया, उस पेड़ को प्रत्यक्ष रूप में देखा और समझा कि रूट नीचे है, टहनियाँ ऊपर जा रही हैं और ग्रीन इसकी लीफ है, इसी ग्रीन लीफ के कारण ही यहाँ पे क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल के कारण इनको क्या हो रहा है, फाइनली फोटोसिंथेसिस हो रहा है, प्रकाश संश्लेषण हो रहा है। तब कहीं ना कहीं जो बालक होता है ना, मूर्त से अमूर्त चीज़ों को समझता है, प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष चीज़ों को समझता है। मूर्त का मतलब क्या हो गया, जरा समझिएगा। मूर्त मतलब जो चीज़ें आपके सामने बिल्कुल प्रत्यक्ष हैं, है ना, वह आपको क्या हो गई, मूर्त हो गई। अप्रत्यक्ष जो चीज़ आपके सामने नहीं है बट आप उसको वर्णित कर रहे हो, आप उसके बारे में सोच रहे हो, आप उसको, जैसे डॉक्टर क्या है, अमूर्त बुद्धि लगाता है, बट इंजीनियर क्या है, मूर्त बुद्धि लगाता है। मैंने इंटेलिजेंस में पढ़ाया था ना, तो वही चीज़ है, आप समझ लीजिए। क्रियाशीलता के सिद्धांत में जो विद्यार्थी होता है वह जो होता है करके सीखने में यकीन रखता है, और करके सीखना सबसे बेस्ट है। आगमन विधि के बारे में मैंने बताया था, आगमन विधि को प्रतिपादित किसने किया, अरस्तु ने किया। वहाँ पे कहा गया कि बालक को पहले स्थूल से सूक्ष्म की तरफ, यानी कहीं ना कहीं अगर मान लीजिए मैं इंसान हूँ और मेरे डाइजेशन सिस्टम को बालक को समझाना है तो पहले मुझे प्रत्यक्ष रूप से उसको दिखाना पड़ेगा, सारी चीज़ें बतानी पड़ेगी, उसके बाद वो डाइजेशन पे जाएगा। जैसे मान लीजिए प्लांट के फोटोसिंथेसिस के बारे में बालक को बताना है तो आगमन विधि के थ्रू हम उसको कैसे बताएंगे, सबसे पहले तो हम प्लांट के बारे में बताएंगे। देखिए ये प्लांट है, इसकी रूट नीचे है और इसकी टहनियाँ ऊपर साइड में है, लीफ है। और अच्छा देखिए बालक को ये भी सोच कर कई बालक कहते हैं कि पत्ती ग्रीन है तो फोटोसिंथेसिस क्लोरोफिल के कारण हो रहा है ना, पत्नी उसमें जहाँ जहाँ ग्रीन है वहाँ पर क्लोरोफिल पाता है तो उसी कारण फोटोसिंथेसिस। तो बालक ये भी क्वेश्चन करते हैं, अच्छा इस पेड़ में तो पत्ती नहीं है तो फिर ये कैसे इसमें फोटोसिंथेसिस हो रहा है, एक क्वेश्चन आता है। तो उनकी क्या होती है, उनकी जो डाल होती हैं, जो उनकी टहनियाँ सब होती हैं वो ग्रीन होती है। कहीं ना कहीं फोटोसिंथेसिस उनकी टहनियों से हो रहा है, होता है कि नहीं, स्टेम से हो रहा है, होता है कि नहीं होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे कही गई है कि क्रियाशीलता का सिद्धांत का सेंस क्या होता है कि जो विद्यार्थी होता है वह करके सीखने में यकीन रखता है। बात इतनी समझ में आई। रायबर्न साहब क्या कहते हैं कि छात्र की क्रियाशीलता का जो सिद्धांत है यह संपूर्ण जो है महत्व रखता है। मतलब यह क्या करता है, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है। यह क्या है, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है। यह क्या है, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है। बात समझ में आई, संपूर्ण शिक्षण का महत्व है। ये बोला किसने है, रायबर्न ने बोला है। किसने यह चीज कहा है, रायबर्न ने। किसने, रायबर्न साहब ने बोला। किसने बोला, रायबर्न साहब ने बोला। इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आई? अब देखिए हम आगे बात करते हैं, किसके बारे में बात करते हैं कि आगे की इसके कौन-कौन से और जो है सिद्धांत हैं। हमने आपको क्या-क्या बताया, शिक्षण के सिद्धांत जीवन से संबंधित हो गया, रुचि से संबंधित हो गया, और उसके बाद प्रेरणा से संबंधित हो गया, क्रियाशीलता का सिद्धांत हो गया, और उसके बाद मैंने क्या बताया आपको, उसके बाद मैंने क्या बताया आपको, चयन का सिद्धांत बताया। चयन का सिद्धांत समझिएगा। एक अगला मैंने क्या बताया, चयन का सिद्धांत। क्या बताया हमने आपको, चयन का सिद्धांत बताया। क्या कहा, चयन, है ना, चयन का सिद्धांत। अगला पॉइंट नियोजन का सिद्धांत, नियोजन का सिद्धांत। एक्चुअली जो चयन का यहाँ पे सिद्धांत है ना, इसमें क्या किया जाता है, छात्र जो होते हैं वो ज्ञान का चयन करते हैं। छात्र क्या करते हैं, ज्ञान का चयन करते हैं। कैसे, अच्छा देखिए चयन कैसे करते हैं मैं इसके बारे में बताती हूँ। छात्र कैसे समझता है कि मुझे इसका चयन करना है या फिर मुझे यही सेलेक्ट करना है। बहुत इसमें देखिए बहुत ही खास बात है कि छात्रों की जो योग्यता होती है, उनकी जो रुचि होती है, उसके अनुसार वह जो पढ़ना चाहता है। छात्रों की जो योग्यता है, जो उसकी रुचि है, उसके अनुसार जो वह पढ़ना चाहता है और शिक्षक उसको वो चीज़ अगर बताता है तो उस सिद्धांत को क्या कहेंगे, चयन का सिद्धांत कहेंगे। बात समझ में आ रही है कि जैसे क्या कहते हैं कि जो छात्र है ना, उसका जिसमें इंटरेस्ट है वह जो चीज़ पढ़ना चाहता है। जैसे कुछ बच्चों में क्या होता है, उन्हें संस्कृत में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं होता है, वो इंग्लिश पढ़ना पसंद करते हैं। तो कहीं ना कहीं उसको इंटरेस्ट है, किसमें इंटरेस्ट है, इंग्लिश में इंटरेस्ट है।
और एक प्रकार से वो पसंद भी इंग्लिश को ही करता है। देखिए जिस जिसमें हमको इंटरेस्ट है ना, पसंद भी हम उसी को करते हैं, है ना। तो इतनी बात समझिएगा कि इसमें मैंने क्या कहा कि छात्रों की योग्यता, ज्ञान और आवश्यकता के अनुसार, मैंने क्या कहा यहाँ पे, योग्यता, ज्ञान और आवश्यकता के अनुसार क्या करता है छात्र जो अपने विषय का चयन करता है, है ना, योग्यता, ज्ञान और आवश्यकता के अनुसार छात्र जो अपने विषय का चयन करता है उसको पढ़ने में या फिर उस टॉपिक को प्रयोग विधि द्वारा करके सीखने में यकीन रखता है, वह सिद्धांत जो होता है क्या कहलाएगा, वह सिद्धांत जो होता है चयन का सिद्धांत कहलाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पे नियोजन का सिद्धांत का कहने का सेंस क्या हो गया। देखिए नियोजन का सिद्धांत कहने का सेंस ये हो गया कि देखिए जो भी पाठ्यक्रम होता है ना वह बहुत ही लॉन्ग होता है, जो भी करिकुलम होता है ना वह बहुत ही लॉन्ग होता है, बट शिक्षक क्या करता है उसको नियोजित कर देता है। नियोजित करने का सेंस यहाँ पे मैंने क्या बताया कि सर्वप्रथम क्या करता है, प्रमुख प्रमुख चीज़ों को क्रम से रखता है। बात समझ में आ रही है? जैसे पर्टिकुलर कोई टॉपिक, ऐसे देखिए पर्टिकुलर हमको डाइजेशन के बारे में अगर पढ़ाना है, अब डाइजेशन बहुत है, है ना, बहुत डिटेल में है डाइजेशन का टॉपिक, बट अगर मैं जो है नाइन्थ टेंथ के स्टूडेंट के लेवल का पढ़ाऊँ तो क्या पढ़ाऊँगी? सबसे पहले तो आपकी बक्कल कैविटी है ना, मुख गुहा के बारे में बताऊंगी, फिर उसके बाद किसके बारे में बताऊंगी, है ना, गॉल ब्लैडर के बारे में बताऊंगी, है ना, लीवर के बारे में बताऊंगी, है ना, उसके बाद छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सब बताऊंगी ना। और अगर उसको मैं साइंटिस्ट के पॉइंट से बताऊं तो पूरी एक बुक हो जाएगी डाइजेशन की, है ना। तो क्या करता है जो शिक्षक होता है वह शिक्षार्थी के पाठ्यक्रम में से उसको जितना जानना चाहिए उसी अनुसार जो उसको क्रम में रख रहा है उसी को क्या कहेंगे, नियोजन का सिद्धांत। बात समझ में आई? उसी को क्या कहेंगे, नियोजन का सिद्धांत कहेंगे। अगला पॉइंट हम बता दें, विभाजन का सिद्धांत। अगला पॉइंट क्या है आपका बता दें, विभाजन का सिद्धांत, है ना, विभाजन का सिद्धांत, विभाजन का सिद्धांत। अब देखिए विभाजन का सिद्धांत में क्या कह रहा है, विभाजन का सिद्धांत में क्या कह रहा है कि जब शिक्षक जो होता है शिक्षार्थी को जब पढ़ाता है, माने जो टीचर है जब वो स्टूडेंट को किसी टॉपिक को पढ़ाता है तो सबसे पहले वो क्या करता है, उस टॉपिक को विभाजित कर लेता है, है ना। जैसे मान लीजिए मुझे पीजी क्लास के बच्चों को पढ़ाना है, मतलब कोई बच्चा अगर फर्स्ट मतलब पहली बार विद्यालय में पढ़ने आ रहा है, तो जनरली आप भी जानते हैं, आप प्राइमरी की टीचर की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, पहले बच्चा क्या कर, उसमें आप देखिए उनकी जो बुकलेट होती है कहीं कहीं पे ऐसे लिखा होता है तो टीच बच्चे को ऐसे लाइन खींचना पड़ता है, कहीं कहीं लाइन अगर ऐसे खींची होती है तो ऐसे बच्चों को करना होता है। अच्छा, कहीं कहीं अगर इतना दोनों होता है तो बच्चों को ऐसे करना होता है, तो कहीं कहीं अगर ये बना होता है तो बच्चों को ये करना होता है। तो कहीं ना कहीं इस प्रकार से बच्चा क्या करता है, एक प्रकार से क्या करता है, उस पूरे शब्द को कंप्लीट करता है, करता है कि नहीं करता है। तो वही बात यहाँ पे कही गई है कि जब हम किसी टॉपिक को विभाजित करके पढ़ाते हैं, है ना, जब एक शिक्षक किसी टॉपिक को विभाजित करके शिक्षार्थी को पढ़ाता है तो कहीं ना कहीं वह शिक्षण जो हो जाता है आसान हो जाता है और विद्यार्थी आसानी से उस टॉपिक को समझ लेता है, चाहे वो कितना ही टफ टॉपिक क्यों ना। अच्छा, मैथ में ही देख लीजिए, अगर हम कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं विद्यार्थी को तो मतलब स्टेप बाय स्टेप अगर उसको हम पढ़ाते जाएं, समझाते जाएं कैलकुलेशन, तो उसको समझ में आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे विभाजन के सिद्धांत में कहा गया है कि विस्तृत जो भी टॉपिक है उसको स्टेप बाय स्टेप एक सीक्वेंस में जब पढ़ा रहे हैं, वही क्या कहलाएगा, विभाजन का सिद्धांत कहलाएगा। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए हम बात किसकी करते हैं, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत। अच्छा देखिए, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत की हम बात क्या करें, हमने आपको इसके पहले भी बताया है। लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत का सेंस यहाँ पे देखिए लिख देते हैं, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत की हम बात करें, किसकी बात मैं कर रही हूँ, किस क्या बता रहे हैं, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, है ना, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत। अब देखिए लोकतांत्रिक व्यवहार के सिद्धांत में यह कहा गया है कि देखिए हमने आपको बताया था ना कि हमारा जो देश है, मतलब एक प्रकार से जो भारत है, राज्यों का समूह है और लोकतंत्र है। यहाँ पे जनता का, जनता के लिए, जनते, जनता के द्वारा और जनता से, है ना। तो वही चीज़ हमारे ये जो शिक्षण प्रणाली है ना उसमें भी है। उसमें भी कैसे है बताते हैं। एक जो शिक्षक होता है ना उसको पूरा एक तरह एक प्रकार से स्वतंत्रता है कि बच्चे को जो भी पढ़ाए उसका अगर सारे स्टूडेंट अलग-अलग उत्तर दे रहे हैं, वह सभी के उत्तर को सुने, वह सभी के ओपिनियन को सुने। बात समझ में आ रही है? कारण कि अगर विद्यार्थी अपने ओपिनियन को, अपने प्रयोग को, अपने पूरे शिक्षण के सारी विधियों को शिक्षा जो है, शिक्षार्थी जो है माने विद्यार्थी सामने रखेगा किसके, शिक्षक के, या दोनों आपस में वार्तालाप करते हैं, दोनों एक दूसरे के विचार का सम्मान करते हैं, तो वह जो शिक्षण प्रणाली होती है उसको लोकतांत्रिक शिक्षण प्रणाली कहेंगे। और लोकतांत्रिक शिक्षण प्रणाली में क्या होता है कि एक से अधिक विचारों का आदान प्रदान होता है, कहीं ना कहीं वैयक्तिक विभिन्नता के बारे में बहुत जानकारी होती है। एक प्रकार से समझ लीजिएगा कि बहुत एक से ज़्यादा उत्तरों की क्या होती है, संग्रह होता है। और मतलब इसमें टीचर भी कहीं ना कहीं सीखता है, क्योंकि यहाँ पे विद्यार्थी को वैज्ञानिक स्तर से देखा गया है और उनमें कुछ ऐसी क्वालिटी होती है जो गॉड गिफ्टेड होती है, जन्मजात होती है करके सीखने में। बात समझ में आ रही है? इसलिए लोकतांत्रिक शिक्षा प्रणाली का सबसे बड़ा का जो है रीजन क्या है कि दोनों एक दूसरे के विचार का सम्मान करते हैं। दोनों एक दूसरे के विचार का सम्मान करने का सेंस क्या हो गया कि शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों में वार्तालाप होगा और दोनों एक दूसरे के विचारों का सम्मान करेंगे। जैसे आप लोग मेरे से सीडीपी पढ़ रहे हैं ना, तो फिर मैंने कोई भी क्वेश्चन आपसे पुटअप किया तो आप लोगों ने क्या किया, एक से ज़्यादा आंसर दिए। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या क्या कहेंगे, कहीं ना कहीं हमारे और आपके बीच जो वार्तालाप हो रही है, हम आप क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के विचारों का जो भी हमारे आप, आ, आप में आपस में हम लोगों में विचारों का आदान प्रदान हो रहा है, कहीं ना कहीं एक दूसरे के विचारों का हम लोग क्या कर रहे हैं, रिस्पेक्ट कर रहे हैं, सम्मान कर रहे हैं। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए आवृत्ति का सिद्धांत की हम बात करें, जब कभी आवृत्ति का सिद्धांत की बात आए, किसके, आवृत्ति के सिद्धांत की बात है, आवृत्ति का सिद्धांत। देखिए आवृत्ति का सिद्धांत का क्या कहना का सेंस है, आवृत्ति का सिद्धांत का मतलब ही होता है कि विद्यार्थी ने अगर किसी टॉपिक को पढ़ लिया है, किसी सब्जेक्ट को पढ़ लिया है, तो उसको एक निश्चित समय आने पर उसका रिवीजन करते रहे, उसको दोहराता रहे, है ना, रटने नहीं। याद रखिएगा एनसीएफ नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में स्पेशली कहा गया है रटना मना है। रटना जो है एक शिक्षण की व्यवस्थित प्रणाली में नहीं आएगा। बात समझ में आ रही है ना? तो जो है मतलब एक प्रकार से रिवीजन करना, जैसे विद्यार्थी ने किसी टॉपिक को पहले से पढ़ रखा है तो उसका एक निश्चित समय पे, मतलब दो दिन पे, चार दिन पे, एक हफ्ते पे, महीने पे, जो भी उसको टाइम मिल पा रहा है, जो भी उसका शेड्यूल बन पा रहा है, उसके अकॉर्डिंग वो, उसके अनुसार वो क्या करेगा, वो अपने टॉपिक का रिवीजन करे। तो इस प्रकार जो वह शिक्षण हो रहा है, माने ऐसे टीचर ने पढ़ा दिया और विद्यार्थी ने पढ़ लिया, है ना, और फाइनली उसने क्या किया, एक हफ्ते दस दिन में रिवीजन में किया, तो फाइनली वह टॉपिक क्या हो रहा है उसके माइंड में लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। वहाँ उसने रटा भी नहीं, बात समझ में आ रही है। और उसके बाद कहीं ना कहीं वहाँ पे उसने कौन से सिद्धांत को फॉलो किया, कौन से प्रिंसिपल को फॉलो किया, याद रखिएगा आवृत्ति के सिद्धांत को फॉलो किया। किसने किसका फॉलो किया, आवृत्ति के सिद्धांत। अब देखिएगा अगला पॉइंट में बात क्या करूं, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, है ना, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, है ना। मैंने क्या बताया, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, निश्चित। अब देखिए निश्चित उद्देश्य का जो सिद्धांत होता है ना, इसमें सबसे खास बात मैंने क्या बोला था कि सीखते हम जीवन पर्यंत हैं, है ना, सीखते क्या करते हैं हम जीवन पर्यंत हैं। लेकिन जो हम लोग शिक्षण यहाँ कर रहे हैं, जो मैं आपको सीडीपी पढ़ा रही हूँ, कहीं ना कहीं यह सीडीपी आप जो मेरे से पढ़ रहे हो, आप लाइव क्लास मेरा देख रहे हो, इसका कारण क्या है, सीटेट क्वालिफाइड होना, सीटेट के तीस क्वेश्चन जो आते हैं सीडीपी के, वो मुझसे पढ़ने के बाद आप सॉल्व कर सके, इसलिए आप मेरे से सीडीपी पढ़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो शिक्षण होता है ना, वो उद्देश्य होता है। उसमें शिक्षण में क्या होता है, उद्देश्य होता है। बाकी हम सड़क पे आ रहे हैं या जा रहे हैं, वहाँ पे हम कुछ सीखते हैं, तो कहने के उसका मेरा कोई उद्देश्य नहीं था, मैंने भले सीख लिया तो वो अलग चीज़ हो गई। बट जो शिक्षण त्रिध्रुवी होता है, मैंने क्या बोला था, त्रिध्रुवी शिक्षण की बात मैंने किया था, यानी मैंने क्या बोला था, टीचर बोला था, है ना, त्रिध्रुवी की बात किया था ना, हम त्रिध्रुवी बताया था ना, टीचर हो गया और स्टूडेंट और यहाँ पे करिकुलम, है ना, इनके बीच में जो संबंध है इसका कहीं ना कहीं एक लक्ष्य है, है ना। उस लक्ष्य को मैंने क्या नाम दिया था, संदर्भ, कि हम किस संदर्भ में शिक्षण हमारा हो रहा है। हम सीडीपी पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं, सीटेट क्वालिफाइड होने के लिए, मेरा सीटेट हो जाएगा तो हम सुपर टेट का एग्जाम देंगे, फिर हम वैकेंसी, सुपर टेट यानी वैकेंसी हो गई तो हम वहाँ पे अप्लाई करके एज ए प्राइमरी के टीचर होंगे। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए, अब हम बात किसकी करते हैं, वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत, है ना। किसकी बात करते हैं, वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत, है ना। अब हम किसकी बात करते हैं, वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत, वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत, वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत।
अब देखिए वैयक्तिक विभिन्नताओं का सिद्धांत की सबसे खास बात क्या होती है, शिक्षण के दौरान एक शिक्षक के अलावा शिक्षक जो होता है पूरे क्लास का अगर प्रतिकूल माहौल है, ऐसी सिचुएशन में शिक्षक क्या करता है, वह उस माहौल को अनुकूल में बदलता है। और उसके अलावा जो क्लासरूम है यानी जो कक्षा है वहाँ पे कई विद्यार्थी हैं, कई घरों से हैं, है ना, उनका जो सोचने की जो थिंकिंग है वो कई तरह की है, उनका आईक्यू लेवल कई तरह का है, उनके ओपिनियन कई तरह के हैं, कई जाति धर्म विचार भाषा के हैं, बहुभाषिकता है। इसीलिए तो कहा कि एनसीएफ ने समावेशी शिक्षण कब दिया, 2005 में दिया। और समावेशी शिक्षण में क्या कहा गया, कमजोर बच्चा हो चाहे तेज बच्चा हो, दोनों को एक ही कक्षा में शिक्षा दी जाएगी और दोनों में से किसी को विशेष शिक्षा नहीं दी जाएगी। यह एनसीएफ 2005 में कहा गया, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 के अनुसार कहा गया है समावेशी शिक्षा के बारे में। इतनी बात समझ में आई। तो इंडिविजुअल डिफरेंस में क्या होता है कि जब शिक्षक जो शिक्षा देता है विद्यार्थी को, उस टाइम जो विद्यार्थी होता है ना, जो शिक्षा वो ले रहा है, जो सीख रहा है, ऐसे सिचुएशन में क्या करता है वो कि जो होता है एक से ज़्यादा लोगों की जानकारी, मतलब कि मतों का ज्ञान होता है, एक से ज़्यादा ओपिनियन आते हैं किसके पास, शिक्षक के पास। अब विद्यार्थी भी अपने साथियों में को एक बहुत सारी चीज़ों को सीखता है। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम बात करेंगे पूर्ण ज्ञान का सिद्धांत। हम किसकी बात करेंगे, पूर्ण ज्ञान का सिद्धांत। क्या बताएंगे हम, पूर्ण ज्ञान का सिद्धांत। एक्चुअली जो पूर्ण ज्ञान का सिद्धांत होता है ना, देखिए हम बात किसकी करेंगे, नवीन ज्ञान, मतलब कि पूर्ण ज्ञान, मतलब एक प्रकार से पूर्ण ज्ञान की हम बात क्या कहेंगे। देखिए एक प्रकार से यह जो है ना, सॉरी यार गलत हो गया, यहाँ पे देखिए हमने क्या कहा, पूर्ण ज्ञान का मतलब यहाँ पे हो गया एक प्रकार से समझ लीजिए, इसको और भी क्या कहते हैं, इसको कहेंगे पूर्व ज्ञान का सिद्धांत। इसको और भी क्या कहते हैं, पूर्व ज्ञान का सिद्धांत। इसको हम लोग और क्या कहेंगे, पूर्व ज्ञान का सिद्धांत, है ना। एक्चुअली आप लोग ने देखा होगा जब हम जैसे क्लास नाइन्थ में किसी भी विद्यार्थी का एडमिशन करवाते हैं तो क्लास एट्थ की वहाँ पे मार्कशीट वगैरह, टीसी वगैरह लेके तभी नाइन्थ में एडमिशन करते हैं, ऐसा है ना। तो कारण क्या हुआ है कि कहीं ना कहीं जो दूसरा विद्यालय होता है ना, वह उसके पूर्व ज्ञान के बारे में उसके मार्कशीट से पता लगा लेता है। अच्छा देखिए अब क्या होता है कि लोग ऐसे वैसे नंबर ज़्यादा पा जाते हैं, है ना। तो अब फिर विद्यालयों ने क्या एक शिक्षा प्रणाली में डाल दिया कि टेस्ट ले करके ही एडमिशन लेंगे, है ना।
तो यह समझ लीजिए पूर्व ज्ञान के बेस पे अगली क्लास में विद्यार्थी को एडमिशन जो दिया जाता है ना, वो बहुत बड़ा सिद्धांत है शिक्षण का, वह बहुत बड़ा सिद्धांत है शिक्षण का। यहाँ पे ये यहाँ पे यहाँ समझ लीजिए कि बच्चा का पूर्व ज्ञान कैसा है। अच्छा देखिए, हम लोग मैथ वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें पिछली क्लास का पहले वाले चैप्टर में कुछ पॉइंट रहता है, है ना। कारण क्या रहता है, उसी के बेस पे हमारा अगला जो है चैप्टर उसी पर डिपेंड करता है। इतनी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब देखिए छात्र केंद्रित है ना, छात्र केंद्रित है ना, मैंने क्या बोला, छात्र केंद्रित है ना, छात्र केंद्रित शिक्षण। किसका? छात्र केंद्रित शिक्षण। हमने क्या कहा, छात्र केंद्रित शिक्षण। देखिए छात्र केंद्रित शिक्षण की बात की जाए तो सबसे पहले तो देखिए हम अक्सर सीटेट में क्वेश्चन पूछ देता है कि मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन हम बता देते हैं आप लोग को कि कोई मान लीजिए मतलब अभिभावक है और वह देख रहा है कि कक्षा में बहुत सारे विद्यार्थी समूह बना के बैठ रहे हैं या वार्तालाप कर रहे हैं, तो इससे अभिभावक कहता है, अभिभावक को नहीं पसंद आ रहा है तो अभिभावक क्या करेगा, प्रधानाचार्य से शिकायत करेगा या या फिर जो वहाँ का जो है क्लास टीचर है, माने वहाँ का जो शिक्षक है उससे शिकायत करेगा। ऐसे में शिक्षक जो है पर वो विश्वास करके जो है करेगा। तो ये सारे ऑप्शन आते हैं। तो इस पर जो पॉजिटिव पॉइंट क्या आएगा कि ऐसे में अभिभावक क्या करते हैं, शिक्षक पर यकीन रखते हैं, उन पर विश्वास करते हैं, उनके सामने अपना मत रखते हैं। बात समझ में आए? तो छात्र केंद्रित शिक्षण व्यवस्था का सबसे मेन पॉइंट क्या है कि इसमें छात्र जो होते हैं स्वतंत्र होते हैं अपने विचारों के आदान प्रदान के लिए, है ना। छात्र जो होते हैं इसमें स्वतंत्र होते हैं अपने विचारों के आदान प्रदान के लिए। और छात्र केंद्रित शिक्षण व्यवस्था इसलिए कहा गया कि वे अपने विचार रख सकें और उनकी वहाँ पे पता उनको चलना चाहिए कि वो जो भी कर रहे हैं प्रयोग या फिर जो भी असाइनमेंट दे रहे हैं वहाँ पे उसके बारे में क्या किया जा रहा है, वैल्यू दिया जा रहा है, है ना। तो कभी भी मतलब कि एक तरह से समझिए शिक्षार्थी को यह नहीं पता चलना चाहिए कि वो उसको इम्पोर्टेंस नहीं दी जा रही है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो शिक्षार्थी है वह अपने आप को बहुत ही जैसे कि एक तरफ से बहुत ही ज़्यादा टूटा हुआ महसूस करेगा कि मेरे प्रयोग को, मेरे असाइनमेंट को, मेरे इतनी मेहनत को, परिश्रम को इम्पोर्टेंस मेरा टीचर नहीं दिया। इसीलिए कहा गया है कि मतलब कि प्रेरणा का सिद्धांत दिया गया है कि अगर विद्यार्थी करके सीखने में जो है विश्वास रखता है तो ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, विद्यार्थी को प्रेरणा देना चाहिए कि आप जो भी कर रहे हैं बहुत ही बेटर है। बात इतनी समझ में आई। अब देखिए अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, टीचिंग मेथडोलॉजी पढ़ेंगे। अभी तक हमने क्या पढ़ा कि क्या-क्या इसके प्रिंसिपल है, है ना, टीचिंग के क्या-क्या प्रिंसिपल है। तो हमने क्या पहला बताया कि जो है सबसे पहले तो जो है छात्र के आसपास के जो माहौल है, सामाजिक दृष्टि से, नैतिक दृष्टि से और उसके पर्यावरण की दृष्टि से, मित्र परिवार की दृष्टि से, उससे संबंधित ज्ञान हमेशा देंगे। उसके बाद मैंने क्या बताया, चयन का सिद्धांत बताया कि बच्चे का जिसमें रुचि होगा, जिसमें इंटरेस्ट होगा, जिस सब्जेक्ट में उसको लगा होगा उसी सब्जेक्ट का चयन वो करेगा। फिर मैंने आपको बताया नियोजन का सिद्धांत कि हमने उसमें क्या कहा कि देखिए टॉपिक जो होता है बहुत ही लॉन्ग होता है, विस्तृत होता है। शिक्षक हमेशा क्या करता है, पढ़ाता कैसे है, उसको नियोजित करके पढ़ाता है। उसके बाद मैंने आपसे क्या बताया कि विभाजित करके मैंने क्या बताया कि जैसे मान लीजिए डाइजेशन का ही टॉपिक मुझे पढ़ाना है तो मैं सबसे पहले किसके बारे में बताऊंगी। अगर मैं पर्टिकुलर पूरा डाइजेशन सिस्टम बताऊंगी बच्चे को तो उसको समझ में नहीं आएगा। अगर उसको हम एक एक पार्ट को विभाजित करके बताएंगे, जैसे सबसे पहले जो है आप किसको पढ़ाएंगे, मुख गुहा के बारे में बताएंगे। किसको, मुख गुहा के बारे में उसे बताएंगे। उसमें जो है लार ग्रंथियां तीन जोड़ी होती हैं। अगर ऐसे करके बताएंगे एक उस तो कहीं ना कहीं हमने नियोजित करके उसको शिक्षा दी तो उसको क्या होगा, उसका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा। कहीं ना कहीं यह सिद्धांत शिक्षण का मेरा जो है बच्चे के ऊपर लागू होना चाहिए, है ना। और उसके बाद मैंने आपको क्या बताया कि लोकतांत्रिक, अच्छा इसमें नहीं दिया है, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत। मैंने क्या कहा, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत की सबसे खास पॉइंट क्या है कि इसमें शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों एक दूसरे के वार्तालाप का, विचार का आदान प्रदान करते हैं और एक दूसरे के विचार का क्या करते हैं, सम्मान करते हैं। इतनी बात समझ में आई। और उसके बाद मैंने बताया था आवृत्ति का सिद्धांत। आवृत्ति के सिद्धांत की जब बात आए तो तुरंत समझ जाइए कि शिक्षक ने जो शिक्षार्थी को पढ़ाया है समय समय पर क्या करना चाहिए, विद्यार्थी को उसका रिवीजन करते रहना चाहिए जिससे उसका कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। तो यह क्या हो गया, आवृत्ति का सिद्धांत हो गया। उसके बाद मैंने क्या कहा, उद्देश्य केंद्रित सिद्धांत। माने कोई भी शिक्ष-, उद्देश्य केंद्रित शिक्षण सिद्धांत, मैंने उद्देश्य केंद्रित शिक्षण सिद्धांत में क्या होता है कि कोई भी टॉपिक अगर बच्चा पढ़ रहा है या फिर आप मुझसे सीडीपी पढ़ रहे हैं तो आपका कहीं ना कहीं क्या है, उद्देश्य है। बिना उद्देश्य के आप नहीं पढ़ रहे हैं। उसके बाद मैंने क्या बताया था, वैयक्तिक विभिन्नता का सिद्धांत। जब हम क्लास लेते हैं उसमें एक से ज़्यादा बच्चे होते हैं तो कहीं ना कहीं पे बहुत ज-, मतलब कि बहुभाषिकता का वहाँ पे मतलब बच्चे एक से ज़्यादा भाषाओं का ज्ञान होता है, एक से ज़्यादा कल्चर का ज्ञान होता है, एक से ज़्यादा जो है ए, ए, उत्तरों का वहाँ पे रखा जाता है। तो बात समझ में व्यक्ति विभिन्नता का सिद्धांत। अब आप अगला बताएं, हम हमने बताया पूर्व ज्ञान का अनुभव का सिद्धांत, पूर्व ज्ञान के अनुभव का सिद्धांत कहने का सेंस है कि शिक्षक को हमेशा शिक्षार्थी को पढ़ाने से पहले उसको पूर्व ज्ञान के बारे में पता हो लगाना चाहिए कि उसको पहले से क्या पता है। डायरेक्टली अपने कॉन्सेप्ट को नहीं पढ़ाना चाहिए। पूर्व ज्ञान का सिद्धांत इसलिए आवश्यक है। इसके बाद मैंने क्या बताया था, छात्र केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत। छात्र केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत की बात हमने क्या कहा था कि शिक्षण के दौरान छात्र जो होता है करके सीखने में यकीन रखता है और छात्र जो होता है वह सक्रिय होता है। इतनी हमने बात करी। अब हम क्या पढ़ाते, अब हम आगे चलेंगे, क्या बताते हैं आपको टीचिंग मेथोडोलॉजी के बारे में। क्या बताते हैं, teaching methodology. Actually teaching methodology क्या होता है, कौन कौन सी मेथोडोलॉजी माने कौन कौन सी विधि है शिक्षण की, है ना। क्या है टीचिंग मेथोडोलॉजी। टीचिंग मेथोडोलॉजी है ना, शिक्षण विधि, शिक्षण विधि। एक्चुअली शिक्षण विधि में सबसे पहले हम बात कर, सबसे पहले बताते हैं आगमन विधि को। सबसे पहले क्या बताएंगे, आगमन विधि की। देखिए आगमन विधि के जनक कौन है, है ना, आगमन विधि के जनक कौन है। इसके जनक जो है आगमन विधि के अरस्तु हैं। कौन है जनक? अरस्तु, है ना। कौन है? अरस्तु, है ना। अब देखिए आगमन विधि की यहाँ पे कहने का सेंस क्या होता है, इसमें क्या है, इसका एक और पॉइंट है स्थूल से सूक्ष्म, है ना। स्थूल से सूक्ष्म क्या है, स्थूल से सूक्ष्म, स्थूल से सूक्ष्म, है ना। बहुत मेन पॉइंट है यहाँ पे। देखिए स्थूल का मतलब क्या होता है, बड़ा। क्या होता है मतलब बड़ा। अगर हमको विद्यार्थी को फोटोसिंथेसिस, है ना, पढ़ाना है, क्या पढ़ाना है, फोटोसिंथेसिस पढ़ाना है, एक प्रकार से प्रकाश संश्लेषण के बारे में बताना है, तो पेड़ में जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है कहीं ना कहीं वो अमूर्त क्रिया है, वह मुझे दिखाई नहीं देती है, वह मुझे दिखाई प्रत्यक्ष रूप में नहीं देती। तो हम सबसे पहले विद्यार्थी को पेड़ की मूर्त अवस्था के बारे में बताएंगे। किसके बारे में बताएंगे, मूर्त अवस्था के बारे में बताएंगे कि देखिए यहाँ पे रूट है, यहाँ से वो पानी लेता है, यहाँ से उसको खाद वगैरह न्यूट्रिएंट्स वगैरह दिए जाते हैं, ये उसकी स्टेम है, ये उसकी लीफ है, यहाँ से क्लोरोफिल पत्तों में पाया जाता है जिसके कारण ये जो ग्रीन होता है, सूर्य की रोशनी आने पर यह भोजन बनाता है। तो ये सारी चीज़ें हम बताएंगे। उसके बाद हम बताते हैं फोटोसिंथेसिस के बारे में। इतनी बात समझ में आ गई।
तो कहीं ना कहीं स्थूल आपका क्या हो गया, पेड़ की जानकारी हमने जो दी, पेड़, हम विद्यार्थी को पेड़ के पास ले गए, हमने बताया देखो ये पेड़ है, नीचे वाले पोर्शन को हम लोग रूट कहते हैं, उसके बाद स्टेम होती है, उसके बाद लीफ होती है। ये लीफ जो ग्रीन ग्रीन है उसमें कहीं ना कहीं एक प्रकार का पिगमेंट पिगमेंट पाया जाता है, उस पिगमेंट को क्लोरोफिल पिगमेंट कहते हैं, जिसके कारण क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है और वो अपना सूर्य के प्रेजेंट रोशनी की उपस्थिति में अपना भोजन बनाता है, हम ऐसे कहेंगे। तो कहीं ना कहीं तब विद्यार्थी को आसानी से समझ में आता है। तो इसी को हम लोग कहीं ना कहीं जो विद्यार्थी होता है ना, वह मूर्त से अमूर्त की ओर जाना पसंद करता है। विद्यार्थी सबसे पहले मूर्त अवस्था के बारे में ज्ञान रखता है। किसके बारे में? मूर्त से अमूर्त, है ना, मूर्त से अमूर्त, है ना। अब अगला पॉइंट समझिएगा, ज्ञात से अज्ञात, है ना। मैंने क्या कहा? ज्ञात से अज्ञात, है ना। तो पहले विद्यार्थी को वो चीज़ें बताई जाती हैं जो उसको ज्ञात है, जो वो जानता है, जो वो देख रहा है, जो वो समझ रहा है। अब फिर से हम इस विधि के बारे में बताते हैं। आगमन विधि के प्रतिपादक और जनक कौन है? अरस्तु साहब हैं। वो इसमें यह कहते हैं कि विद्यार्थी को यह जो विधि है जो उदाहरण पर निर्भर करती है, अनुभवों पर, एक प्रकार से समझिए उदाहरण पर निर्भर कैसे करती है। यह विधि एक प्रकार से जब विद्यार्थी को हमेशा ज्ञात से अज्ञात की ओर ले जाती है। माने पेड़ के बारे में विद्यार्थी को पता था लेकिन फोटोसिंथेसिस के बारे में, प्रकाश संश्लेषण के बारे में नहीं पता था। तो जब शिक्षक क्या किया, विद्यार्थी को पेड़ के पास ले गया, पेड़ की सारी सिचुएशन प्रत्यक्ष पार्ट को बताया, तो कहीं ना कहीं वो मूर्त जो है मूर्त अवस्था माने प्रत्यक्ष चीज़ों को देखा तो उसको समझ में आया। तो उसने देखा कि ग्रीन के कारण ये लीफ जो है क्लोरोफिल पिगमेंट के कारण ये ग्रीन है, फोटोसिंथेसिस कब होगा, प्रकाश जो है सनलाइट जो यहाँ पे जो है सनलाइट पड़ती है। इतनी बात समझ में आ गई। कहीं ना कहीं फाइनली यह कहा जा रहा है कि बच्चे इसमें कैसे समझते हैं, उन उदाहरण के थ्रू समझते हैं, है ना। या कहीं ना कहीं यहाँ उदाहरण से नियम पर जाया जाता है। बात समझ में आ गई ना। तो यह जो होता है सबसे ज़्यादा अच्छा किसके लिए होता है, छोटे बच्चों के लिए। या जो शिक्षण पद्धति है, शिक्षण का या जो मेथड है या जो शिक्षण की विधि है, सबसे ज़्यादा उपयोगी किसके लिए होती है, बच्चों के लिए होती है। अच्छा देखिए, आज की क्लास हम यहीं पे स्टॉप करेंगे। अब हमारी क्लास अपने टाइम पे कल हो।